दोस्तों, एक्टर रश्मिका मंदाना के डीपफेक वीडियो इंटरनेट पे काफ़ी वायरल हो रहे हैं। ये किसी दूसरी लड़की के वीडियोज़ हैं जिसे एडिट करके रश्मिका मंदाना के चेहरा लगा दिया गया है। इस वीडियो के वायरल होते ही डीपफेक भी दोस्तों चर्चे में आ गया है दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो डीपफेक के ही उदाहरण है, इसलिए ये भी दोस्तों डीपफेक डीपफेक भी चर्चे में आ गया है। हालांकि ध्यान से वीडियो देखने पर ये साफ लगता है कि ये असली नहीं है, लेकिन दूसरे डीपफेक वीडियोज़ को नॉर्मली पकड़ पाना काफ़ी मुश्किल है। डीपफेक नया टर्म नहीं है, लेकिन पिछले कुछ सालों से डीप डीपफेक के जरिए लोगों को बड़ा नुकसान उठाना पड़ रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि अब artificial intelligence टूल का एक्सेस आसान हो गया है। डीपफेक कंटेंट के लिए ai का ही यूज़ किया जाता है, खासकर स्कैमर्स डीपफेक का ही यूज़ करके लोगों को ब्लैकमेल ब्लैकमेल करते हैं। दोस्तों, फेस को इस तरीके से वीडियो में एडिट किया जाता है कि वो असली ही लगता है दोस्तों, लेकिन वीडियो में लिपसिंग गलत होने की वजह से इसे आसानी से पकड़ा जा सकता है। कई सरकारी अफसरों ने एक्स पर पोस्ट करके डीपफेक से लड़ने के लिए सिस्टम तैयार करने की बात की है। सरकार की तरफ से भी कहा गया है कि डीपफेक से लड़ने की तैयारी की जा रही है। हालांकि इस तरह के ai मैकेनिज्म से पूरी तरह निजात पाना काफ़ी मुश्किल है। तो दोस्तों, अब जानते हैं कि आखिर डीपफेक है क्या और किस तरीके से ये वर्क करता है। तो दोस्तों, deepfake term D, deep learning से आया है। मशीन लर्निंग का एक पार्ट है deep learning. नाम में डीप लगा है जिसका मतलब है मल्टीपल मल्टीपल लेयर होता है दोस्तों, और ये आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क पर बेस्ड होता है। इस एल्गोरिदम में काफ़ी सारा डेटा एंटर करके फेक कंटेंट को असली में बदल दिया जाता है। इन दोनों डीप फेक के कई सारे ऐप प्ले स्टोर पर उपलब्ध हैं। हालांकि ये ऐप डीप फेक बनाने का दावा नहीं करते, लेकिन ये ऐप फ़ोटोज़ का एक्सप्रेशन बदलना, किसी का चेहरा हटाकर किसी दूसरे का लगाना, बॉडी शेप चेंज करने से लेकर भी किसी वीडियो कंटेंट में किसी दूसरे शख्स की आवाज़ तक लगा देते हैं। आप इंटरनेट पर हर दिन डीप फेक के उदाहरण देखते होंगे दोस्तों, लेकिन ये टर्म पता ना होने की वजह से आप मुश्किल समझने में मुश्किल होती होगी। आए दिन कुछ ऐप्स पॉपुलर होते होते जा रहे हैं जो आपको आपकी कई फ़ोटोज़ को लेकर उसे बेहतरीन बना देते हैं या आपका बदला हुआ रूप दिखाते हैं। ये ऐप्स भी दरअसल डीपफेक टेक को ही यूज़ करते हैं। इसी तरह आपने कई सारे वीडियो देखे होंगे जहां पीएम मोदी की आवाज़ में गाने चल रहे होते हैं, इसे डीपफेक का ही डीपफेक ही कह सकते हैं। ठीक उसी तरह दोस्तों कई वीडियो वायरल होते रहे हैं दोस्तों जहां ट्रंप और ओबामा साथ में डांस कर रहे हैं, पोप पफर जैकेट में है और पीएम मोदी राजनाथ सिंह के साथ गाने गा रहे हैं। ये सब कुछ डीपफेक के ही उदाहरण हैं। इन ऐप्स को दोस्तों कोई भी डाउनलोड करके किसी भी वीडियो के साथ कुछ भी कर सकता है, जो अभी रश्मिका मंदाना के वीडियो के साथ हुआ है, यानी वीडियो में बॉडी किसी और की और चेहरा किसी और का है। दोस्तों, डीपफेक का सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि इस मेथड से इस मेथड से बनाए गए कंटेंट बिल्कुल असली जैसे लगते हैं। इसमें इतना डेटा डाल दिया जाता है कि लिपसिंग तक सटीक दिखती है। हालांकि थोड़ा केयरफुली देखने पर देखने पर आप इसे समझ सकते हैं कि ये वीडियो जो है वो फेक हैं, लेकिन पहली नज़र में ये फ़र्क कर पाना काफ़ी मुश्किल है। तो अब जानते हैं कि आखिर डीप फेक बनाए कैसे जाते हैं। तो डीप फेक वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले जिसका वीडियो बनाना है उसकी असली फ़ोटोज़ और वीडियो को डीप फेक वीडियो बनाने के लिए तैयार किए गए टूल में डाला जाता है, जहां एनकोडर और डिकोडर का यूज किया जाता है। artificial intelligence यानी एआई इन फ़ोटोज़ और वीडियो को एनालाइज करता है। डीपफेक में किसी भी तस्वीर, वीडियोज़ और ऑडियो को मैनिपुलेट या छेड़छाड़ करके उससे बिल्कुल अलग बनाया जा सकता है और किसी लीडर या सेलिब्रिटी की स्पीच को उठाकर artificial intelligence बेस्ड टूल के जरिए पूरी स्पीच बदली जा सकती है। आपको लगेगा कि ये स्पीच असली है, लेकिन आप भ्रम में पड़ जाएंगे दोस्तों। इसके लिए चेहरे और हवाओं को पढ़कर अलग अलग जगहों पर उसे लीडर द्वारा दी गई स्पीच को इकट्ठा किया जाता है। इसके बाद artificial intelligence बेस्ड टूल के ज़रिए इसे ट्रीट किया जाता है। उस लीडर या सेलिब्रिटी की आवाज़ को लेकर उसे अलग अलग हिस्सों में बांटा जाता है और फिर उसे अपने हिसाब से कंटेक्स्ट देने के लिए मिलाकर लिपसिंग कर दी जाती है। दोस्तों देखने में ऐसा लगता है कि वो लीडर या सेलिब्रिटी अपनी स्पीच में वही कह रहा है जो दोस्तों आपको दिख रहा है। तो दोस्तों इनको एनकोडर इमेज को छोटे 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 डेटा में तोड़ दिया जाता है, तब्दील कर दिया जाता है। इसे आप कंप्रेस करना भी कह सकते हैं। डिकोडर का काम होता है इस तोड़े गए या कंप्रेस किए गए डेटा को फिर से ओरिजिनल बनाना। ऑटो एनकोडर कंप्रेशन और डिकम्प्रेशन के अलावा इन इमेज तैयार करना, आवाज़ को फैच करने से लेकर आंखों के मूवमेंट, आईब्रो से लेकर इस तरह की छोटी छोटी डिटेल्स तैयार कर सकता है दोस्तों। तो दोस्तों अब डीपफेक तैयार करने वाले एक्सपर्ट्स इस यूज़ करने से किसी भी शख्स की वीडियो बना सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपको सतर्क रहना है दोस्तों, और I hope दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि डीपफेक क्या है और किस तरीके से वीडियोस बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रही होगी, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और thank you so much दोस्तों, thank you अंत मिलने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।